नमस्कार दोस्तों, आज की डेट है थर्टीन ऑफ APRIL 2024। स्वागत है आपका आज के करंट अफेयर डिस्कशन में। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा आर्टिकल है पारादीप पोर्ट के बारे में। क्यों न्यूज़ में पारादीप पोर्ट है वो भारत का सबसे लार्जेस्ट पोर्ट बन गया है, जहां पर सबसे ज़्यादा कार्गो शिपमेंट हुई थी। ये बात हो रही है फाइनेंशियल ईयर 24 की। तो अब हम बात कर लेते हैं पारादीप पोर्ट के बारे में। न्यूज़ तो इतनी खास इंपॉर्टेंट है नहीं, बात करते हैं पारादीप पोर्ट के बारे में। तो पारादीप पोर्ट है भारत का एक नेचुरल डीप वाटर पोर्ट है, यानी कि प्राकृतिक गहरे पानी वाला पोर्ट है। ये पूर्वी तट पर लोकेटेड है, उड़ीसा की जगतपुर डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर ही लोकेटेड है। महानदी और बे ऑफ बंगाल के संगम पर स्थित है। ये महानदी और बे ऑफ बंगाल के संगम पर स्थित है। इसे मैनेज किया जाता है पीपीटी द्वारा। पीपीटी यानी पारादीप पोर्ट ट्रस्ट के द्वारा इसे मैनेज किया जाता है। ये जो पीपीटी यानी पारादीप पोर्ट ट्रस्ट, ये एक एक्ट के द्वारा बनाए गए थे। कौन से एक्ट के द्वारा बनाए गए थे? पारादीप पोर्ट एक्ट है, उसके द्वारा इसे बनाया गया था उन्नीस सौ तिरसठ में। कौन से मंत्रालय के अंतर्गत आता है ये? ये आता है शिपिंग मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है। साथ ही साथ में ये एक ऑटोनॉमस यानी कि स्वायत्त संस्था है। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। इसके महत्व के बारे में, सिग्निफिकेंस के बारे में बात करें तो इसका सिग्निफिकेंस बहुत ही ज़्यादा है। ये पारादीप पोर्ट है, ये भारत का प्रमुख पोर्टों में से एक है। साथ ही साथ में ये है ना ईस्टर्न कोस्ट पर बनाए जाने वाले, ईस्टर्न जो कोस्ट है वहाँ पर बनाए जाने वाले प्रमुख बंदरगाहों में से सबसे पहला बंदरगाह था। पूरी तट पे जितने बंदरगाह थे उनमें आज़ादी के बाद सबसे पहला बंदरगाह यही था जो चालू होने का और कार्य करने का, स्टार्ट करने का गौरव इसे प्राप्त है। अब हम बात कर लेते हैं पोर्ट ट्रस्ट बोर्ड के बारे में। पोर्ट ट्रस्ट बोर्ड के बारे में बात करें तो ये एक वैधानिक प्राधिकरण है। वैधानिक प्राधिकरण मतलब स्टेचरी अथॉरिटी है, यानी कि इसी एक्ट के द्वारा बनाए गए थे। अब इसे क्यों बनाया गया था? इसका काम है जो बंदरगाहों पर वाणिज्यिक एक्टिविटी होती है उसे प्रबंधन करना, उन्हें रेगुलेट करने का इसका काम होता है। पहला जो पोर्ट ट्रस्ट बोर्ड बनाया गया था वो 1870 में बनाया गया था। कौन सा था वो? वो कलकत्ता बंदरगाह था, वो पहला पोर्ट ट्रस्ट बोर्ड था। तो ये चीज़ें इनके बारे में पता होना चाहिए। अब है ना अर्बन बॉडी होती है, उसके कुछ पार्ट होते हैं, कुछ टाइप होते हैं, ये टाइप ऑफ अर्बन गवर्नमेंट, जैसे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन होता है, म्युनिसिपल पार्टीज होती है, म्युनिसिपालिटीज होती है, नोटिफाइड एरिया है, टाउनशिप है, कंटोनमेंट बोर्ड है, टाउनशिप है, फिर होता है पोर्ट ट्रस्ट होता है, स्पेशल पर्पज एजेंसीज होती है। अब ये है ना इनका कोई प्रीफिक्स से देख लेते हैं कि इनकी स्थापना कैसे हुई थी, ये ओरिजिन उनका आया कैसे। तो है ना पहले हमारे पास में लोकल गवर्नमेंट थी नहीं, हमने देखा होगा कि दो एक्ट लेके आए थे, तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था, उसके बाद में ये जो लोकल बॉडी आई थी। लेकिन उससे पहले भी कुछ इतिहास था ना, तो इससे पहले आज़ादी से पहले का जब इतिहास देखें ना तो सबसे पहले जो नगर निगम बना था वो बना था सोलह सौ सत्तासी और अट्ठासी में पहला भारत का नगर निगम बना था मद्रास का, ठीक है, इससे स्थापित किया गया था। उसके बाद में 1726 में मुंबई और कोलकाता में भी स्थापित किया गया। पहले मद्रास में बना, फिर मुंबई कोलकाता में भी इसे स्थापित किया गया था। अठारह सौ सत्तर में, 1870 में जो लॉर्ड मेयो थे वो एक स्कीम लेके आए थे। कौन सी स्कीम लेके आए थे? वो लेके आए थे फाइनेंशियल रीडिस्ट्रीब्यूशन की, ठीक है। फाइनेंशियल डिस्ट्रीब्यूशन को या डिसेंट्रलाइजेशन की एक स्कीम लेके आई थी, यानी वित्तीय विकेंद्रीकरण की एक स्कीम लेके आई थी। इस वित्तीय विकेंद्रीकरण क्या होता है? विकेंद्रीकरण केंद्रीकरण का मतलब होता है अलग अलग संस्था को अलग अलग जगह बांटना। केंद्रीकरण का मतलब सेंट्रलाइज करना, एक जगह स्टोर करना, और विकेंद्रीकरण का मतलब होता है अलग अलग बांटना। जैसे केंद्र अलग काम कर रही है, राज्य अलग काम कर रहा है, लोकल बॉडी अलग काम कर रही है, उसे विकेंद्रीकरण कहा जाता है। तो ये वित्तीय विकेंद्रीकरण पर लॉर्ड मेयो की स्कीम लेके आए थे। इसी ने है ना स्थानीय स्वशासन संस्था थी उसके विस्तार स्थापना करने की, उसे आगे बढ़ाने का काम रखा। फिर बाद में जो लॉर्ड रिपन थे वो अठारह सौ बयासी में एक प्रस्ताव लेके आए। ये जो प्रस्ताव है इसे स्थानीय स्वशासन का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें है ना स्थानीय स्वशासन की नींव रखी गई थी। इसलिए जो लॉर्ड रिपन है इनको भारतीय स्थानीय स्वशासन है, जो लोकल गवर्नमेंट है, इनका जनक भी माना जाता है, इनका फादर भी माना जाता है। तो अठारह सौ बयासी में एक संकल्प लेके आए थे लॉर्ड रिपन, इन्होंने स्थानीय स्वशासन को मैग्ना कार्टा कहा जाता है और इसके रूप में काम भी किया था। तो इनको फादर ऑफ लोकल गवर्नमेंट भी कहा जाता है लॉर्ड रिपन को। ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। अब इसके बाद में 1907 में एक कमीशन बनाया गया था। ये कमीशन था हाउस होब हाउस थे, उनकी अध्यक्षता में एक कमीशन बनाया गया था। ये कमीशन था, इनका मेन जो उद्देश्य था वो विकेंद्रीकरण यानी डिसेंट्रलाइजेशन पर एक रिपोर्ट देना था। तो 1909 में इन्होंने अपनी रिपोर्ट दी और ये रिपोर्ट थी वो डिसेंट्रलाइजेशन से संबंधित थी, ठीक है। बाद में 1919 का एक्ट आया था, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म आते हैं, ठीक है। ये जो अधिनियम था इसमें ड्यूअल गवर्नमेंट थी, ठीक है, डायरकी सिस्टम था, यानी द्वैतवादी योजना थी। द्वैतवादी मतलब कुछ शक्तियाँ होगी वो राज्य में किसके पास, गवर्नर के पास होगी, और कुछ जो होगी वो मिनिस्ट्री के पास में होगी, ठीक है। कुछ इसमें रिजर्व होगी, कुछ होगी ट्रांसफर्ड होगी, इस प्रकार का ये प्रावधान था। तो इसमें है ना जो लोकल गवर्नमेंट है वो ट्रांसफर सब्जेक्ट थी, किसके अंतर्गत थी, ये जो भारत का मंत्री था इसके अंतर्गत ये एक ट्रांसफर सब्जेक्ट के रूप में लेके आया। तो 1919 का एक्ट था, इसमें इसे ट्रांसफर सब्जेक्ट बनाया गया। बाद में 1924 1924 में छावनी एक्ट आया, ठीक है, कंटोनमेंट एक्ट आया, इसकी में जो छावनी बोर्ड थी इसकी स्थापना की गई। बाद में 1935 में भारत सरकार अधिनियम आया और जो स्थानीय जो स्वशासन था, लोकल गवर्नमेंट था, उसे प्रांतीय सब्जेक्ट बना गया, यानी कि प्रोविंस का सब्जेक्ट बना गया। अब ये राज्य देखेंगे कि लोकल गवर्नमेंट को किस प्रकार से स्थापित करना, ये है 1935 के बाद में। बाद में भारत में आज़ाद हुआ, आज़ादी के बाद में अलग अलग एक्ट आए और फाइनली तिहत्तर और चौहत्तर संविधान संशोधन में लोकल गवर्नमेंट की स्थापना हो गई। तो ये लोकल गवर्नमेंट के संबंधित कुछ पॉइंट थे, आपको याद रखने चाहिए। फिर भारत में विकेंद्रीकरण से संबंधित जो रॉयल कमीशन बना था, इसके जो पहले अध्यक्ष थे वो हेनरी विलियम प्रिमरोज थे। बाद में इनको हटा दिया गया और उसके बाद में हॉब हाउस थे, वो नए अध्यक्ष बने थे। और रिपोर्ट कब दी थी? रिपोर्ट 1909 में दी थी। तो ये इनके बारे में भी कुछ चीज़ें पता होनी चाहिए।
चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो है ब्लैक स्वान के बारे में। ये घटना है, आर्मी चीफ ने अभी इनसे संबंधित कुछ बात करी है, इसलिए न्यूज़ में, न्यूज़ महत्वपूर्ण नहीं हमारे बारे में, हमारे बारे में ये घटना महत्वपूर्ण हो जाती है। ब्लैक स्वान की इवेंट होता है क्या है, ब्लैक स्वान के बारे में बात करें तो देखो कुछ चीज़ ऐसी होती है जैसे आपको आइडिया नहीं होगा वो चीज़ होगी। एक थ्योरी है, एक कहा जाता है कि जो ब्लैक स्वान है ना ये एग्जिस्ट नहीं करता। पहले जो यूरोपियन कंट्रीज है वहाँ पे माना जाता है कि ये जो ब्लैक स्वान है, काला हंस है, ये एग्जिस्ट करता ही नहीं है। बाद में कुछ टाइम बाद में देखा गया कि ये ब्लैक हंस देखने को मिला। तो उसके बाद में एक थ्योरी दी गई कि ऐसी चीज़ जरूरी नहीं है कि वो चीज़ देखने को मिली नहीं अभी, वो फ्यूचर में मिल भी नहीं सकती, ऐसा नहीं है। अगर कोई चीज़ अभी देखने को नहीं मिल रही है तो भविष्य में वो मिल सकती है, ऐसी उसके बाद में थ्योरी की, इसे ब्लैक स्वान इवेंट कहा गया। अब ये ब्लैक स्वान इवेंट किससे रिलेट करता है? ये रिलेट करता है ऐसी घटनाओं से जो अभी लगता नहीं कि कभी पॉसिबल हो पाएगी, हो भी सकता है ऐसा, बट भविष्य में हो सकती है ऐसी, अभी नहीं लगता कि ऐसी घटना आएगी और ये इसका जो परिणाम होगा बहुत ही बड़ा हो सकता है। कुछ एग्जाम्पल दिए जाते हैं, जैसे कि यूएस में जो अटैक हुआ था 2001 में, ये लगा नहीं था कि इतना बड़ा अटैक होगा यूएस में, बट ये अटैक हुआ। सब प्राइम क्राइसिस आए थे यूएस में, आपने देखा 2008 में क्राइसिस आए थे, इसका लगा नहीं था कि इतने बड़े लेवल पे क्राइसिस आएंगी, पूरा ग्लोबल मार्केट हिल जाएगा, बट ये क्राइसिस आई थी। यूएसएसआर का विघटन किसी को नहीं पता था कि यूएसएसआर का विघटन होगा, बट यूएसएसआर का विघटन हुआ। वर्ल्ड वॉर के बारे में किसी को आइडिया नहीं था इतना बड़ा वर्ल्ड वॉर होगा, बट वर्ल्ड वॉर हुआ। ये जो घटनाएं होती हैं ये इतनी बड़ी होती है किसी को आइडिया नहीं होता, बट जिस इसका असर देखो तो बहुत बड़ा असर होता है। इन घटना को ब्लैक स्वान इवेंट कहा जाता है। तो ब्लैक स्वान इवेंट ऐसे इवेंट होते हैं जिनके बारे में कोई आइडिया नहीं होता, बट जब हो जाते हैं तो बहुत ही बड़े लेवल पे होते हैं। तो ये ब्लैक स्वान इवेंट के बारे में कुछ पता होना चाहिए आपको। तो ये ब्लैक स्वान इवेंट है, इतनी दुर्लभ और अप्रत्याशित घटना होती है जिनका असर है पूरे समाज और दुनिया पे होता है। जैसे कि इंटरनेट है, इंटरनेट का उदय है, कंप्यूटर का उदय है, ये एक प्रकार के ब्लैक स्वान इवेंट है। ब्लैक जो हंस, जो काला हंस घटना है, इसका मतलब ये नहीं कि ये नेगेटिव होती है, ये पॉजिटिव भी हो सकती है, इसका फायदा भी हो सकता है, नुकसान भी हो सकता है। फायदा इंटरनेट का फायदा आप देख रहे हो, कंप्यूटर का फायदा देख रहे हो, तो ये प्लस में भी हो सकती है, माइनस में भी, नुकसान भी हो सकता है इसका, उसके फायदे भी हो सकते हैं। अभी ये जो घटना है ना, इनके बारे में वर्णन किया था एक लेखक थे, इनका नाम था नासिम निकोलस तालेब। इन्होंने 2001 में एक अपनी बुक लिखी थी, 2001 में एक बुक लिखी थी, बुक का नाम था the black swan impact of the highly improbable in lottery. तो इसमें जो ब्लैक स्वान इवेंट था इसको इन्होंने फेमस कर दिया था। तो इन्होंने कुछ घटनाएं बताई थी, जैसे कि 2008 में फाइनेंशियल क्राइसिस आया था, यूएसएसआर का पतन हो गया, मतलब यूएसएसआर का डी डिग्रेशन हो गया था, 2001 में अमेरिका पर आतंकवादी हमला हुआ। ये सारी जो घटनाएं इनके अकॉर्डिंग ये ब्लैक स्वान इवेंट थी, तो इनका परिणाम बहुत ही बड़ा होगा, बहुत ही ज़्यादा ये दुर्लभ होती है, नियमित अपेक्षाओं से बाहर होती है, लगता नहीं कि ये देखने को मिली बट देखने को मिल सकती है। इसकी कुछ विशेषता ये देख लो, अत्यंत दुर्लभ होती है, ऐसा लगता नहीं रेयर होती, देखने को नहीं मिलेगी बट देखने को मिल जाती है। परिणाम बहुत ज़्यादा होता है, जब सामने आते हैं तो हमें वो प्रभावित होते हैं। इसके साथ साथ कुछ और घटनाएं होती है, कुछ व्हाइट स्वान इवेंट कहा जाता है। व्हाइट स्वान इवेंट क्या होता है जिसके बारे में पता हो, जैसे कि कोविड के जो इवेंट है उसे व्हाइट स्वान इवेंट कहता है। तो कोविड आया उसके बाद लोगों को लगा था कि इसके असर बहुत ज़्यादा होंगे, वो देखने को मिलते, तो इसके बारे में आइडिया होता है। फिर रेड स्वान इवेंट होते हैं। तो ये कुछ टर्म्स आपको पता होना चाहिए, प्रीलिम में डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है तो लोग कन्फ्यूजन हो सकता है, ठीक है। तो ब्लैक स्वान इवेंट के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो चलते हैं अब हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो एंटी डंपिंग ड्यूटी के बारे में क्यों न्यूज़ में है। Indian express का आर्टिकल है कि डीजीटीआर है ना, इन्होंने एंटी डंपिंग ड्यूटी लगा दी है। किस पे? सोडियम साइनाइड पर एंटी डंपिंग ड्यूटी लगा दी है। तो अब हम एंटी डंपिंग ड्यूटी के बारे में बात कर लेते हैं। एंटी डंपिंग ड्यूटी क्या होती है? कोई चीज़ है ना डंप हो रही है, उसके खिलाफ विरोध करना है, तो डंप के खिलाफ रोध बनाना है, उसे कहा जाता है एंटी डंपिंग ड्यूटी। ड्यूटी का मतलब क्या होता है? टैक्स वगैरह लगाया जाता है, ठीक है। डंप का मतलब होता है डाल देना, अचानक पटक देना, उसके खिलाफ विरोध करना। अभी है ना सिंपल, जैसे कि ये चाइना है, चाइना है, ये है इंडिया। अब चाइना से कोई चीज़ है ना इंडिया पे भेजी जा रही है, चाइना में इसकी प्राइस कितनी है? इसकी प्राइस है दस रुपये। भारत में जैसे पेन ही भेजी जा रही है, भारत में इसकी प्राइस कितनी रखी गई है इस कंपनी के द्वारा, जो चाइनीज़ कंपनी है इसकी पाँच रुपये। इसको कॉस्ट कितनी आ रही है? आठ रुपये इसकी कॉस्ट आ रही है। दो रुपये का ये नुकसान लेके भी भारत में पाँच में बेच रही है। तो इससे क्या फ़र्क पड़ता है? भले नहीं भेजी तो नुकसान उनका है, उनका नुकसान नहीं है। हमारे देश में जो पेन है वो कितनी है? दस रुपये की। अब हमारी ये कितने की, हमारा जो भी कस्टमर है वो किसके पास जाएंगे? अपनी कंपनी की पेन के पास जाएंगे या चाइनीज़ के पास जाएंगे? ऑब्वियसली चाइनीज़ के पास जाएंगे, क्योंकि पाँच रुपये की पेन है। तो हमारे जो लोकल जो जो भी कंपनी वगैरह उनको नुकसान होगा। अब ऐसे नुकसान को बचाने के लिए भारत सरकार क्या करेगी? चाइना वाली जो कंपनी है उन पर टैक्स बढ़ा दो, इसके पाँच रुपये का टैक्स लगा दो, तो ये दस की हो जाएगी, तो दोनों बराबर हो जाएगी, फिर जो अच्छी होगी वो बिकेगी। सेम चीज़ होता है एंटी डंपिंग ड्यूटी में। जो भी बाहर देश से कोई चीज़ आ रही है, अगर बाहर देश की कंपनियां उसको अपने प्राइस मतलब अपने जो कॉस्ट है उससे भी कम में बेच रही है, या तो अपने देश में जो प्राइस है उससे कम बेच रही है या अपनी कॉस्ट से भी कम बेच रही है, इसका मतलब वो डंप करने की ट्राई कर रही है। डंप करने की ट्राई कर रही तो उस पर टैक्स लगा दो। टैक्स कितना लगाना है? जितना वो डंप कर रही है उतना टैक्स लगा दो, तो उसकी प्राइस इक्वल हो जाएगी, फिर जो अच्छी होगी वो बिकेगी। तो इसे कहा जाता है anti dumping duty. Anti dumping duty किसी देश से आयात की जाने वाली यानी इंपोर्ट की जाने वाली चीज़ों पर लगाई जाती है, अपने लोकल प्लेयर्स को बचाने के लिए, अपने जो लोकल ट्रेड ट्रेडर्स होते हैं उनको बचाने के लिए ये लगाई जाती है। तो कुछ टर्म है ना एंटी डंपिंग ड्यूटी और नॉर्मल कस्टम ड्यूटी में आपको अंतर पता होना चाहिए। जैसे कि ये एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाई जाती है अपने जो अनफेयर ट्रेड ट्रेड की प्रैक्टिस होती है, अनफेयर मतलब ऐसी ट्रेड प्रैक्टिस जो फेयर ना हो, उन्हें बचाने के लिए लगाई जाती है, उन्हें प्रोटेक्ट करने के लिए लगाई जाती है। और ये जो नॉर्मल कस्टम ड्यूटी है ना, इसको तो लगाया ही जाता है। इसको क्यों लगाया जाता है? इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए, टैक्स रेवेन्यू बढ़ाने के लिए इसको लगाया जाता है। तो नॉर्मल लगाया ही जाता है, इसको ट्रेड प्रैक्टिस को इक्वल करने के लिए अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस होती है उसे रोकने के लिए लगाया जाता है। फिर ये जो होती है ये रेमेडीज में मेजर है, मतलब बचाव करने के लिए उपाय ये है कि किसी कोई बीमारी आ रही है उसे रोकने का ये एक उपाय है, ये उपाय नहीं है, इसे लगाया जाता है फिजिकल पॉलिसी को बनाने के लिए। गवर्नमेंट अपना जो गवर्नमेंट के पास में इनकम सोर्स होता रही इसलिए इसको लगाया जाता है। पर ऐसा नहीं कि ये हमेशा लगाई जाएगी, एंटी डंपिंग ड्यूटी हमेशा लगाई जाएगी ऐसा जरूरी नहीं है। जो कस्टम ड्यूटी है वो हमेशा ही लगाई जाती है, ऐसा नहीं कस्टम ड्यूटी को कभी हटाया नहीं जाता, कम हो सकती है ज़्यादा हो सकती है, बट इसे लगाया तो जाएगा ही। फिर बात करते हैं कि ये जो एंटी डंपिंग ड्यूटी होती है ये कंट्री स्पेसिफिक होती है, प्रोडक्ट स्पेसिफिक ही होती है। जैसे अभी इस पे लगाया है, कोई चाइना प्रोडक्ट पे लगाया जाता है, अभी हमें केमिकल पे देख रहे हैं इस पे लगाया जा रहा है, तो ये प्रोडक्ट स्पेसिफिक भी होती है, कंट्री स्पेसिफिक भी होती है। बट ये जो है ना जिसकी बात करते हैं नॉर्मल कस्टम की, ये है ना यूनिवर्सली होती है, एक समान ही होती है। कोई भी आप चीज़ मंगाओ उस पर लगेगा ही लगेगा, कम ज़्यादा लग सकता है बट लगेगा जरूर। ऐसा नहीं कि चाइना पे ज़्यादा कस्टम ड्यूटी लगा दी अमेरिका पे कम है, नहीं, ऐसा नहीं होगा, ये सब पे एप्लीकेबल होगी। अब कुछ है ना एंटी डंपिंग ड्यूटी और काउंटर वेलिंग ड्यूटी के बारे में देख लेते हैं। एंटी डंपिंग ड्यूटी हमने देख ही ली है, को बाहर से इंपोर्ट कर रही चीज़ उसलिए हमारे लोकल जो प्रोडक्ट है उसको बचाने के लिए एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाई जाती है। ये डिटरमाइन की जाती है फॉरेन सप्लायर है वो मैन्युफैक्चर अपनी मार्केट से कम प्राइस में ये चीज़ें बेच रहा होता तब लगाई जाती है। मैंने चाइना का कोई वो माल देखा था हमने कि दस रुपये में चाइना में बेचता है बट भारत में पाँच रुपये में बेचता है, तो हमारे को नुकसान करने के लिए बेच रहे हैं, तो यहाँ पर एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाई जाएगी। काउंटर वेलिंग क्यों क्यों लगाई जाती है? काउंटर वेलिंग का मतलब होता है कोई चाइनीज चाइनीज कोई ट्रेडर है, ठीक है, अब उसका जो माल है वो महंगा बन, बन रहा है, यानी दस रुपये का बन रहा है, तो चाइनीज गवर्नमेंट क्या करेगी, पाँच रुपये की इसको सब्सिडी दे देगी, किसी भी प्रकार से उसकी बिल कम कर दिए, उसको जो लेबर मिल रहा है वो सस्ते करवा दिए, ऐसे करके इसकी प्राइस कम करवा दी। तो अभी ये जो दस रुपये की चीज़ बन रही थी अब ये पाँच की बनेगी, तो अब ये भारत में पाँच की बेचेगा। तो ये इसे कहा जाता है काउंटर वेलिंग। काउंटर वेलिंग का मतलब होता है गवर्नमेंट सब्सिडी दे के उसकी प्राइस कम करवा दे, गवर्नमेंट सब्सिडी दे के प्राइस कम करवा देते हैं, फिर वो जब दूसरे देश में जाएगा तो वो सस्ता बिकेगा, इसे लगाया जाता है counter vailing. Anti dumping market जो एक्सपोर्टर होता है वो खुद के नुकसान पे सस्ती करके बेचता है, और काउंटर वेलिंग में गवर्नमेंट उनको सब्सिडी देके सस्ती करवा देते हैं। और फिर क्या होता है एंटी डंपिंग में, एंटी डंपिंग होती है वो गुड्स सोल्ड करने पर उसकी जो प्राइस होती है वो लोकल मार्केट से कम में बेचता है। जैसे कि चाइना में हमने देखा था दस में बेचता है, भारत में पाँच में। और जो एंटी डंपिंग ड्यूटी होती है वो है गवर्नमेंट लोन दे के या कुछ टैक्स कमी करके या फिर इनडायरेक्ट पेमेंट दे के उसमें कमी करवा देती है। इसमें तो ये लॉस दे के कम करता है बट इसमें गवर्नमेंट कम करवा देती है। फिर ये एमपी एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाई जाती है लोकल गवर्नमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए, और ये है डोमेस्टिक कंपनी को प्रोटेक्ट करने की। दोनों का उद्देश्य तो सेम ही है, कैसे भी करके लोकल जो कंपनी उनको, लोकल जो ट्रेडर्स है उनको प्रोटेक्ट करने का दोनों का काम है। तो ये इनके बारे में कुछ पता होना चाहिए। फिर इनके द्वारा आईटीसी द्वारा जाँच की जाती है। ये जो है ना एंटी डंपिंग, एंटी डंपिंग को डब्ल्यूटीओ ने भी मान्यता दी है। डब्ल्यूटीओ के अकॉर्डिंग अगर कोई देश है डंप कर रहा है तो अपने मार्केट को प्रोटेक्ट करने के लिए आप एंटी डंपिंग लगा सकते हो। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। अब डीजीटीआर के बारे में देख लेते हैं, director general of trade and remedies, इनके बारे में बात करें व्यापार उपचार महानिदेशक डीजीटीआर के बारे में, तो इसकी स्थापना, ये जो संस्था इसकी स्थापना 2018 में की गई थी। इसे पहले कहा जाता था एंटी डंपिंग सम्मत शुल्क महानिदेशालय कहा जाता था, लेकिन अब इसे एंटी डंपिंग डीजीटीआर कहा जाता है, director general of trade and remedies कहा जाता है, ठीक है। ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। इसके बाद में ये क्या करता है, ये करता है डंपिंग को रोकना, जहाँ पर एंटी डंपिंग हो रही है उसे रोकना, उसकी जांच करना। फिर काउंटरवेलिंग ड्यूटी हो रही है, मतलब कहीं पे ऐसे लगाया जा रहा है, कोई देश के द्वारा सब्सिडी दी जा रही तो उसकी जांच करना, सुरक्षा की जांच करना, और उच्च न्यायालय हाई कोर्ट है, सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट है, उनमें जो मुकदमे वगैरह हो रहे हैं तो उनमें देख रेख करना, ठीक है। जागरूकता लोगों में पैदा करना, जो हमारे ट्रेडर्स है उनमें जागरूकता पैदा करना, उनमें कार्यक्रम चलाना ताकि वो और अच्छे से एक्सपोर्ट कर सके, इंपोर्ट है उसे मैनेज कर सके। कौन सी मिनिस्ट्री के अंतर्गत आती है, नोडल मंत्रालय कौन सा है, नोडल मिनिस्ट्री के बारे में बात करें तो ये एक डिपार्टमेंट होता है, कॉमर्स डिपार्टमेंट, वाणिज्य विभाग होता है कॉमर्स मिनिस्ट्री के अंतर्गत, तो उसके अंतर्गत ये आता है। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। व्यापार हमने देख लिया डीजीटीआर के बारे में, और इनके बारे में तो हम देख ही चुके हैं। अब सोडियम साइनाइड के बारे में देख लेते हैं, क्योंकि इस पर लगाया गया है काउंटरवेलिंग ड्यूटी, ठीक है। काउंटरवेलिंग ड्यूटी नहीं, इस पर लगाया गया है एंटी डंपिंग ड्यूटी, तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। अब बात कर लेते हैं सोडियम साइनाइड के बारे में। तो सोडियम साइनाइड क्या होता है, एक व्हाइट क्रिस्टल सॉलिड होता है, मतलब सफेद क्रिस्टल ठोस होता है, ये भी पाउडर के रूप में भी दिखाई देता है। इसका यूज क्या होता है, इसका यूज है ना कीटनाशक होते हैं ना, एंटीसी एंटीसाइड्स एंटीसेक्ट, उसमें भी लगाया जाता है। कुछ टेस्ट होता है उसे कम करने में लगाया जाता है, कुछ मेडिसिन में भी इसका यूज होता है, सोना वगैरह चांदी होता है ना उसको अलग करने में भी इसका यूज किया जाता है, ठीक है, उपचार करने में भी किया जाता है, कई रंगों में भी किया जाता है, अलग अलग प्रकार के इसके उपयोग होते हैं। तो सोडियम साइनाइड के बारे में कुछ आइडिया आपको होना चाहिए, ठीक है। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो है एआई से संबंधित है। ये है ना एक एडिटोरियल है, द हिंदू में एक एडिटोरियल आता है, काफ़ी काफ़ी अच्छा एडिटोरियल है। ये आपके मेंस के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप जरूर देख लेना, टेलीग्राम में इसका वो मिल जाएगा एडिटोरियल। तो इसमें क्या बात की गई है, इसमें जो एआई है उससे संबंधित उसे रेगुलेट करने के लिए, क्योंकि इसके नुकसान बहुत ज़्यादा है, तो इसे रेगुलेट करने के लिए एक डिफरेंट अप्रोच की आवश्यकता है, तो इसके बारे में बताया गया है। उसके बाद में ये जो कैलाश सत्यार्थी है, इनको नोबेल पीस प्राइज भी मिला था 2014 में, तो इनके बारे में आपको थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए, अगर पर्सन न्यूज़ में पूछ ले तो। तो इनसे संबंधित है, तो ये भी मेंस के पर्सपेक्टिव से एक आर्टिकल है, इसे भी आप एडिटोरियल के रूप में देख लेना। नेक्स्ट जो है वो है पीस क्लोज से संबंधित है, जो फार्मर है वो पीस राइस से संबंधित पीस क्लोज है, ये डब्ल्यू टी ओ पे, वहाँ पर इंडिया का स्टैंड क्या है, तो ये भी मेंस से संबंधित है, एडिटोरियल में कवर हो जाएगा, वहाँ पर इसको देख लेना। फिर क्लाइमेट क्राइसिस है वो जेंडर बेस्ड नहीं होते हैं, ये काफ़ी अच्छा आर्टिकल है कि जो क्लाइमेट का असर है वो महिलाओं पर किस प्रकार पे पड़ता है, इसके बारे में आर्टिकल है, काफ़ी अच्छा आर्टिकल है, इसको भी आप देख सकते हो, इसके पॉइंट आपके काम आ जाएंगे। नेक्स्ट जो आर्टिकल है हमारा वो हार्मोनियस कंस्ट्रक्शन सिद्धांत के बारे में, ठीक है, डॉक्ट्राइन ऑफ हार्मोनियस कंस्ट्रक्शन। जिस प्रकार से यूपीएससी क्वेश्चन पूछ रही है उस प्रकार से थ्योरी भी पूछी जा सकती है। ये जो प्रिंसिपल्स होते हैं, कुछ कुछ डॉक्ट्राइन होते हैं, ये भी यूपीएससी प्रीलिम में पूछ सकती है। तो ये क्या है, अभी न्यूज़ में क्यों है, न्यूज में न्यूज़ में इसलिए है कि अभी ये कहना मामला सुप्रीम कोर्ट में गया था, तो ये मामला अपील का मामला था, यानी कि कोई पहले हाईकोर्ट का मामला था, वहाँ पर सुनवाई होगी तो उसका अपील करना था सुप्रीम कोर्ट में, तो इसमें क्या देरी हो गई थी, तो विलंब के लिए क्षमा मांगी गई थी, तो सुप्रीम कोर्ट ने इसे जो जो नियम था उसके अकॉर्डिंग खारिज कर दिया गया। हारमोनियस कंस्ट्रक्शन के नियम के अंतर्गत इसे खारिज कर दिया। तो अब हम देख लेते हैं हारमोनियस कंस्ट्रक्शन का थ्योरी क्या होती है और विलंब के लिए जो क्षमा होती है कंडोलेशन फॉर डिले ये क्या होती है। तो विलंब के लिए क्षमा के बारे में बात करें तो इस धारणा के अंतर्गत देखो क्या होता है, आपको लगता है कि आपने कोई अपील करनी है, ठीक है, आपको मतलब हाई कोर्ट में कोई केस था तो उसको सुप्रीम कोर्ट में भेजना था, बट अपील करने में समय लग गया, मतलब टाइम लग गया। अब एक टाइम होता है, उस टाइम के भीतर भेज, भेजना होता है, बट टाइम ज़्यादा लग गया, अब सुप्रीम कोर्ट में भेजना है, ठीक है। तो ये कोर्ट पे डिपेंड करता है, कोर्ट पे, कोर्ट की विवेकाधीन शक्ति है। कोर्ट चाहे तो आपकी जो अपील का समय उसे बढ़ा सकती है, कोर्ट नहीं चाहे तो उसे नहीं बढ़ा सकती, कोई नहीं कर सकता। विलंब के लिए समय अगर आपको अपील करना था, अपील में टाइम ज़्यादा लग गया है तो ये कोर्ट पे डिपेंड करेगा, कोर्ट चाहेगी तो समय को और बढ़ा सकती है, कोर्ट नहीं चाहेगी तो समय को नहीं बढ़ाएगी। तो ये विलंब के लिए समय है, इसके बारे में पता होना चाहिए विलंब के लिए समय क्या होती है। कोर्ट के पास में एक विवेकाधीन शक्ति होती है, कोर्ट के ऊपर एक डिस्क्रिप्शनरी पावर होती है, कोर्ट चाहे तो आप अपील के लिए जो समय होता है उसको बढ़ा सकता है, कोर्ट चाहे तो नहीं बढ़ा सकता है। ये चीज़ या ध्यान रखना, यूपीएससी क्वेश्चन इस पर पूछ सकती है प्रीलिम में। फिर हारमोनियस कंस्ट्रक्शन का सिद्धांत क्या है, इसके अकॉर्डिंग जब दो कोई लॉ है, ठीक है, माना कि ये ए लॉ है, ये बी लॉ है, या कोई जजमेंट है या कोई लॉ है, इन दोनों के मध्य विवाद हो गया, ये कुछ लोग बोलेंगे ये सर्वोपरि है, कुछ है ये सर्वोपरि है, तो कोर्ट का काम होगा इन दोनों के मध्य सामंजस्य स्थापित करना। दो लॉ के मध्य जब कोई टकराव हो जाए तो दोनों के मध्य सामंजस्य स्थापित करना ही हारमोनियस कंस्ट्रक्शन का सिद्धांत है। इसकी जो उत्पत्ति हुई थी, जो पहला फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट आया था, पहला संविधान संशोधन अधिनियम आया था, और उसके साथ में शंकरी प्रसाद भारत संघ एक मामला था, तो इन दोनों में टकराव हो गया, तो दोनों के माध्यम से एक सामंजस्य स्थापित किया गया, इसे हारमोनियस कंस्ट्रक्शन का सिद्धांत कहा जाता है। दोनों लॉ के मध्य, दोनों कानूनों के मध्य जब विवाद की स्थिति उत्पन्न हो जाए, मतलब दो कानून है उनमें टकराव हो जाए, तो टकराव की स्थिति में दोनों के मध्य सामंजस्य किस प्रकार के स्थापित किया जाए, दोनों को बराबर किस प्रकार से किया जाए, ना तो ए लॉ खत्म हो ना बी लॉ खत्म हो, दोनों के मध्य सामंजस्य इक्वल हो, उसे कहा जाता है हारमोनियस कंस्ट्रक्शन का सिद्धांत कहा जाता है। तो ये थोड़े बहुत आइडिया होना चाहिए क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन इस पर बन सकता है और थोड़ा कन्फ्यूजन कर सकता है। फिर नेक्स्ट जो आर्टिकल, आर्टिकल है वो टेलीमेडिसिन से संबंधित है। क्यों न्यूज़ में टेलीमेडिसिन है, उसके बेनिफिट बहुत ज़्यादा है, इसलिए न्यूज़ में एक रिसर्च में ऐसा बताया गया है। तो टेलीमेडिसिन के बारे में बात कर लेते हैं। टेलीमेडिसिन में क्या होता है, कोई व्यक्ति है ना वो गाँव में रहता है, ठीक है, यहाँ पे रहता है, और डॉक्टर बैठा है वो सिटी में बैठा है। अब ये डॉक्टर है ना कुछ ही जैसे ऑनलाइन है, जैसे अब तो बहुत सारे सिस्टम आ गए, तो ऑनलाइन के थ्रू इसे है ना सजेस्ट कर देगा कि आप है ना अपनी बीमारी बताओ और आपको जिस दवाई की आवश्यकता है ऑनलाइन पर्ची के माध्यम से हमें वो दवाई आपको बता देंगे, आप जो मेडिकल वगैरह वहाँ से दवाई ले जाओ तो आपकी जो भी हेल्थ है उसमें सुधार आ सकता है। तो टेलीमेडिसिन में होता है सूचना, इन्फॉर्मेशन और कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का उपयोग किया जाता है। इसके माध्यम से जो दूर बैठा है ना पेशेंट उसको भी इलाज किया जा सकता है। अभी तो बहुत ज़्यादा ऐसी टेक्नोलॉजी देखने को मिल रही है, तो इसके बेनिफिट बहुत ज़्यादा हो सकती है, क्योंकि जो हमारे है ना हेल्थ कवरेज बहुत कम है, लोगों के पास इतने पैसे, पैसे नहीं है, उनका एक्सेस नहीं है दूर के हॉस्पिटल तक जाने के लिए। कई लोग हैं वो है वो जा नहीं सकते हैं और उनको शहर में जाने के लिए उनके पास पैसे भी नहीं है, कई सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है, ठीक है। आने जाने के लिए वाहन होते हैं तो उनकी भी बहुत भीड़ भड़ात होती है, तो इसका जो इन्वायरमेंट पे भी है वो भी नुकसान होता है, ठीक है। तो इन्वायरमेंट कॉस्ट भी है, ये मेंस में कुछ पॉइंट यूज़ कर सकते हो कि टेलीमेडिसिन जैसी प्रैक्टिस को अपनाना चाहिए जिससे काफ़ी ज़्यादा एनवायरनमेंट को फ़ायदा हो सकते हैं। इन सबको ध्यान में रखते हुए इस चीज़ को अपनाना चाहिए। गवर्नमेंट भी कई प्रयास कर रही है, जैसे ई संजीवनी है वो लेके आई है, साथ ही साथ टेलीमानस है इसको भी लेके आई। इनका उद्देश्य है कि दूर दराज से जो डॉक्टर है वो कितने दूर दराज में गांव बैठे हैं, गाँव में डॉक्टर, गांव में जो पेशेंट है उनको भी सलाह दे सकते हैं। तो ये टेलीमेडिसिन का, टेलीमेडिसिन सिंपल है, टेली का मतलब समझ लो फोन, फोन के माध्यम से पेशेंटों का मेडिसिन देना यानी इलाज करना टेलीमेडिसिन है। तो ये ऑनलाइन किया जाता है। तो टेलीमेडिसिन के बारे में थोड़ा बहुत आपको आइडिया होगा, अगर क्वेश्चन आए तो आप देख सकते हो। फिर नेक्स्ट जो आर्टिकल फीकी के बारे में, federation of Indian chambers and commerce industry FICCI, FICCI के बारे में क्यों न्यूज़ में संतानवे इनका स्थापना दिवस था इसलिए है, न्यूज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट है नहीं। हम बात कर लेते हैं फीकी की। तो फीकी एक एनजीओ है यानी नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, ये नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, जो प्रॉफिट होता है उसको वापस इन्वेस्ट किया जाता है, तो इसका प्रॉफिट का यूज़ नहीं किया जाता है। इसकी स्थापना 1927 में 1927 में हुई थी। इसकी स्थापना क्यों, काम क्या करता है, काम जो भारत में कॉर्पोरेट सेक्टर है, बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, चाहे वो पब्लिक सेक्टर की हो चाहे प्राइवेट सेक्टर की हो, उन कंपनियों में कुछ दिक्कतें चल रही, कुछ प्रॉब्लम चल रही है, उसकी उनके कुछ मुद्दे होते हैं, उन मुद्दों को सब सरकार के सामने रखना, लोगों के सामने रखना और लोग क्या सोचते हैं उनके बारे में चिंताएं जो होती है, जिनकी प्रॉब्लम्स होती है, उनको लोगों के सामने रखना और उसे व्यक्त करने का काम करती है। हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में है। और भूमिका के बारे में हमने देख लिया, उद्योग जगत की जो भी टेंशन होती है, इंडस्ट्री से कोई कंपनियों की कोई प्रॉब्लम होती है उनको रखना, किस प्रकार से जो नया रूल बनाए जाते हैं उनको प्रभावित करना, ये सारे जो काम है वो फीकी के द्वारा की जाती है। फीकी ने एक कास्केड फॉर्म की भी स्थापना की गई थी। ये फॉर्म क्यों बनाया गया था? जो अर्थव्यवस्था में कुछ नुकसान पहुंचाने के लिए, कुछ तरक्सी, कुछ तस्करी हो रही हो, कुछ ऐसी गतिविधियां हो रही, उससे निपटने के लिए कास्केड की स्थापना की थी 2021 में, सॉरी 2011 में। तो कास्केड की फुल फॉर्म देख लो, committee against smuggling and counterfeiting activities destroying the economy, इसे कास्केड कहा जाता है। तो ये भी आपको पता होना चाहिए कास्केड के बारे में। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो टी सेट ए वन के बारे में। क्यों न्यूज़ में टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड एक कंपनी है टाटा की, उन्होंने और सैटेलाइट के साथ मिलकर टी सेट ए वन की स्थापना कर दी, इसकी जो सफल स्थापना थी वो कर दी है, इसलिए ये न्यूज़ में। टी सेट के बारे में बात करें तो टी सेट टाटा का एक सैटेलाइट है, टाटा का सैटेलाइट है जिसे ए वन कहा जाता है। ये है ना भारत का पहला निजी यानी प्राइवेट सेक्टर का, भारत के प्राइवेट सेक्टर का पहला सैटेलाइट है और इसे स्वदेशी यानी कि इंडिजिनस रूप से बनाया गया है। भारत का पहला प्राइवेट सेक्टर का सैटेलाइट कौन सा है? ये है टी सेट ए वन, ठीक है। किसने बनाया? टाटा सैटेलाइट के द्वारा इसे बनाया गया है ना, टाटा की कंपनी के द्वारा इसे बनाया गया। ये निजी क्षेत्र का भारत का पहला सैटेलाइट है। हाँ, ये भारत का निजी क्षेत्र यानी प्राइवेट सेक्टर का पहला सैटेलाइट है।
ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। इसमें क्या होगा, इसमें sub metre resolution optical imagery system होगा, यानी कि इसकी मदद से है ना जो एग्रीकल्चर है यानी कृषि, आपदा प्रबंधन, शहरी नियोजन, पर्यावरण है, इन सब के बारे में निगरानी रखी जा सकती है, क्योंकि इसमें है ना विद्युत चुंबक का यूज़ किया जाता है, यानी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक का यूज़ किया जाता है। इस, जो इसकी तरंग दैर्ध्य होती है ना उसके माध्यम से डेटा कलेक्ट किया जा सकता है। ये जो चुंबक होती है ना इसके में, इसमें बहुत सारा डेटा कलेक्ट किया जा सकता है, जिससे भूमि में जल कितना है, उसमें किस किस प्रकार से यूज किया जा सकता है, ठीक है, इन सब के बारे में जानकारी मिलेगी। तो ये टी सेट ए वन के बारे में था। नेक्स्ट जो हमारे आर्टिकल के बारे में बात करें तो वो क्रेन एक कम्युनिटी है इसके बारे में। तो क्रेन कम्युनिटी कहाँ पर है, ये एथनिक ग्रुप है, ये कहाँ पर देखने को मिलता है? तो क्रेन एथनिक ग्रुप है वो म्यांमार में देखने को मिला है। न्यूज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, थाईलैंड का एक रीजन था, इन्होंने यहाँ पर कब्जा कर लिया है, इसलिए ये न्यूज़ में। करेन के बारे में बात करें तो ये थाईलैंड म्यांमार में देखने को मिलते हैं और यहाँ के ये इंडिजिनस लोग हैं। इसकी उत्पत्ति के बारे में बात करें तो इनका जो संबंध है जो चाइना से माना जाता है, गोबी मरुस्थल है, मंगोलिया का जो तिब्बत है, वहाँ से इनकी उत्पत्ति मानी जाती है। तो ये हमारा आर्टिकल था क्रेन कम्युनिटी से संबंधित है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो चुनाव में उम्मीदवारों के द्वारा जो संपत्ति दी जाती है उनके ब्यौरा से संबंधित है। सुप्रीम कोर्ट ने एक जजमेंट दिया है, उस जजमेंट में बताया है कि अगर कोई उम्मीदवार है वो अपना जो सारा ब्यौरा दे रहा है ना, तो वो ब्यौरा है ना, अगर उसका जो प्राइवेट मतलब किसी उम्मीदवार चुनाव से संबंधित कोई नहीं है, मतलब चुनाव लड़ रहे उम्मीदवार का मतदाताओं से कोई संबंध नहीं है, उस जो डिटेल है उसका सार्वजनिक जीवन से कोई लेना देना नहीं है। जैसे मैं चुनाव लड़ रहा हूँ, अब मेरी कोई ऐसी डिटेल है जिसका कोई मेरी सार्वजनिक जीवन से कोई लेना देना नहीं है, जो मेरे को वोट देंगे उनके जीवन पे कोई असर नहीं पड़ने वाला, तो उनको मैं नहीं दे सकता, मेरे को देने की जरूरत नहीं है। ये जो मेरा निजता का अधिकार है ना उसके अंतर्गत आता है। यानी सिंपल सी चीज़ आप समझ लो, कोई चुनाव लड़ रहा है, उसकी ऐसी कोई डिटेल है, ठीक है, उसके पास में कोई पर्सनल बात है, ठीक है, उसकी कोई भी पर्सनल बात है, उसका कोई पब्लिक सेक्टर में कोई फर्क फर्क नहीं पड़ रहा है। अगर मैं चुनाव दे रहा हूँ, मतलब उनको वोट दे रहा हूँ, तो मेरे को कोई असर नहीं पड़ रहा है, तो वो है ना ऐसी जानकारी पब्लिक करने की कोई आवश्यकता नहीं है, ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा। तो ये है ना मेंस में काम आ सकता है कि ऐसे कोई अगर कोई चुनाव लड़ रहा है तो उनको सारी जानकारी देने की आवश्यकता नहीं, अगर किसी को असर नहीं हो रहा है उसकी जानकारी से तो उसको देने का कोई अवसर नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा है ये निजता के अधिकार के अंतर्गत आता है। अब ये जो है ना चुनाव में ब्यौरा क्यों देना होता है, ये एक प्रावधान कहाँ दिया गया है, तो ये है रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट है, लोक प्रतिनिधि अधिनियम है हमारा उन्नीस सौ इक्यावन का, उसकी धारा तैंतीस में लिखा गया है कि नामांकन पत्र जब भरने जाता है उम्मीदवार तब वो है ना सारी जानकारी देगा, जितनी भी उसकी जानकारी है सारी उसको प्रोवाइड करनी पड़ेगी। अगर वो जानकारी नहीं देगा तो इसी एक्ट के तहत उस पर जानकारी में अगर कोई कमी होगी, जानकारी नहीं देगा तो उस पर उम्मीदवार का जो नामांकन है उसे खारिज किया जा सकता है। तो ये आपको पता होना चाहिए, इसके बारे में भी क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो पर्सन और न्यूज़ से संबंधित है, मंगल पांडे जी के बारे में। मंगल पांडे जी, इनका जन्म है अठारह सौ सत्ताईस में हुआ था। ये इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? बलिया उत्तर प्रदेश में हुआ था। ये चौंतीसवीं जो बंगाल नेटिव इन्फेंट्री थी उनके सिपाही थे। इनके योगदान के बारे में बात करें तो इन्होंने बेहरामपुर जो एक जगह थी वहाँ पर एक छावनी थी, छावनी में ये सैनिक थे, तो इन्होंने जो वहाँ पर इस्तेमाल की जाने वाली कारतूस थी ना, उसका इस्तेमाल करने से मना कर दिया था। बाद में इनको फांसी चढ़ा दी और इन्होंने विद्रोह भी था, बैरकपुर छावनी में जो विद्रोह हुआ था वो इन्होंने स्टार्ट किया था। जो अठारह सौ सत्तावन की विद्रोह क्रांति की शुरुआत हुई थी वो इनके द्वारा ही की गई थी। बाद में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति स्टार्ट हो गई थी। बाद में इनको फांसी भी दी गई थी। और इनके मूल्य के बारे में बात करें तो इन्होंने साहस है, दृढ़ संकल्प है, देशभक्ति को आगे बढ़ाने का काम किया था। नेक्स्ट को एआई से संबंधित टर्म है वो प्रीलिम में पूछे जा सकते हैं। डेटा ड्रेजिंग क्या होता है? डेटा ड्रेजिंग ऐसा होता है जो डेटा को कलेक्ट करना, मतलब अलग अलग पैटर्न्स होते हैं, अलग से नंबर्स होते हैं, उनके आधार से डेटा को कलेक्ट करना। बट ये जो डेटा ड्रेजिंग होता है इसका उपयोग कुछ होता नहीं है। यहाँ से जो निष्कर्ष निकलते हैं, जो रिजल्ट निकले वो भ्रामक ही होता है, असली कोई रिजल्ट निकलता नहीं है। फिर एयर गैप, एयर गैप क्या होता है? देखो क्या होता है, आप कंप्यूटर वगैरह यूज़ करते हो ना तो वो क्या इंटरनेट से बहुत ज़्यादा खतरे हो सकते हैं, कोई डेटा चोरी कर सकता है, कोई आपके रैंसमवेयर के थ्रू अटैक कर सकता है, ठीक है, ऐसे बहुत सारे अटैक हो सकते हैं। तो अब इनको बचाने के लिए क्या किया जाता है, कंप्यूटर या इंटरनेट होता है जो नेटवर्क होता है उसको पूरी तरह से इंटरनेट से ख़त्म कर दो, मतलब इंटरनेट से कोई कनेक्शन नहीं है। अगर इंटरनेट से कनेक्शन नहीं है तो उसको कोई हैक नहीं कर सकता। तो किसी भी साइबर सुरक्षा के लिए इंपॉर्टेंट एयर गैप है, वो साइबर सुरक्षा में यूज़ किया जा सकता है। जब किसी कंप्यूटर को हैक होने से बचाना होता है या बाहरी जो नुकसान होता है उससे बचाने के लिए इस प्रकार का यूज किया जाता है, इसे एयर गैप कहा जाता है। तो एयर गैप के बारे में पता होना चाहिए, डेटा ग्रेजिंग के बारे में पता होना चाहिए और O T O T A update के बारे में पता होना चाहिए। ओ टी ए अपडेट का मतलब होता है over the over the air, ये अपडेट होता है एक प्रकार का इंटरनेट कनेक्शन के माध्यम से आप अपने सॉफ्टवेयर को अपडेट कर सकते हो। ये सॉफ्टवेयर मैन्युअली भी कर सकते हो और ऑटोमेटिकली भी कर सकते हो, इसे ओ टी ए अपडेट भी कहा जाता है। तो इसके बारे में कुछ चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट जो है अक्सूस के बारे में, अक्सूस की विशेषता हो, मतलब जो सदस्य है वो और भी बढ़ सकते हैं इसके बारे में। अक्सूस में अभी कौन कौन है, यूके है, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया है और यूएस है, ये तीन देश है अक्सूस में। स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना 2021 में हुई थी। क्यों हुई थी? जो इंडो पैसिफिक रीजन है, हिंद प्रशांत क्षेत्र है, वहाँ पर जो चाइना के प्रभाव उनको कम करने के लिए इसकी स्थापना हुई थी। भारत अक्सूस का मेंबर नहीं है, बट भारत है वो अक्सूस के साथ लगातार काम कर रहा है और कुछ डील करने की कोशिश हो रही है भारत के बीच में। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो नई कंपनियां जो है ना वो चंदा नहीं दे सकती है, एक टर्म यूज हुआ है द हिंदू का था। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि एक मतलब जो नई कंपनियां होती हैं जिनकी स्थापना तीन साल से ज़्यादा पुरानी नहीं है वो है ना राजनीतिक चंदा नहीं दे सकती है। ये किस में लिखा गया है? ये कंपनी एक्ट 2013 में लिखा गया है कि नई कंपनियां होती है वो राजनीतिक चंदा नहीं दे सकती। क्यों नहीं दे सकती? ताकि कोई सेल कंपनियां बना के राजनीतिक दलों को चंदा न दे दे, इसे रोकने के लिए इसे इस प्रावधान को लाया गया था। बट इसमें कुछ सुधार भी किया गया था, संशोधन किया गया था। बट ये जो तीन साल आने वाला है ना ये प्रावधान अभी भी है। न्यूज़ में इसलिए था कि कुछ जो नई पार्टी है वो भी चंदा दे रही है, ऐसा पाया गया है। अभी जो चुनावी बॉन्ड है ना उसमें ये देखने को मिला है, इसलिए न्यूज़ में तो ये चीज़ देखने को है कि नई पार्टी है वो तीन साल से पुरानी जो तीन साल के अंदर अंदर पार्टी बनी है, जो कंपनी बनी है, वो राजनीतिक चंदा नहीं दे सकती है। ठीक है, ये चीज़ आपको यह ध्यान रखना कि तीन साल से जो नई कंपनी है, तीन साल से ज़्यादा पुरानी नहीं है कंपनी, वो चंदा नहीं दे सकती है। ये चीज़ याद रखना, इसको कहीं पे भी यूज़ कर सकते हो, कहीं भी अगर क्वेश्चन आए तो देख सकते हो। तो आज के डिस्कशन में इतना ही था। Thank you, thank you very much for discussion.